सावन की बहार है, खुशियों का त्योहार है, आई है राखी और तीज, आपको मेरा नमस्कार है। आज हम बनाएँगे Ghewar और ये Ghewar ऐसा वैसा Ghewar नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट Ghewar है। तो आज हम बनाएँगे मैंगो रबड़ी Ghewar और चॉकलेट Ghewar. सो ये जो रेसिपी मैंने यहाँ पर शेयर की है वो बहुत ही इजी तरीके से बनाने वाली रेसिपी शेयर की है और स्टेप बाय स्टेप शेयर की है। आपने आजकल जो है अभी सावन चल रहा है और राखी आने वाली है और राखी के बाद तीज भी आने वाली है, तो Ghewar की धूम बहुत रहती है राजस्थान में। स्पेशली ये सीजनल मिठाई है और अब आजकल पूरे भारतवर्ष में मिठाई खाई जाती है, बड़े शौक से खाई जाती है। तो यहाँ पे मैंने यही रेसिपी शेयर की है बहुत अपने तरीके से, बहुत इजी तरीके से। सो आप इस रेसिपी को देखिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और प्लीज़ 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 मेरा पूरा वीडियो देखिए। आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
Ghewar बनाने के लिए हमें यहाँ पे मैदा चाहिए, तो ये मैदा मैंने लिया है, एक कप ले रखा है और ग्राम्स में 150 ग्राम्स है। इसी के साथ मैंने यहाँ पे besan लिया है, ये एक बड़ा चम्मच है और उसी के साथ मैंने यहाँ पर घी लिया है जो कि चार बड़े चम्मच घी लिया है मैंने यहाँ पर। और उसी के साथ मैंने दूध लिया है जो कि आधा कप दूध है। और उसी के साथ मैंने सारा यहाँ पर ये सब गार्निशिंग में जो यूज़ होंगे वो चीज़ें ली है। केसर लिया है मैंने यहाँ पर, ये पिंच पर है, इलायची पाउडर है, ये आधा छोटा चम्मच है। फिर जो मैंने काजू ले रखे हैं यहाँ पर, तो काजू जो है एक बड़ा चम्मच है जो कि मैंने ग्रेट किए हुए हैं। और उसी के साथ यहाँ पे पिस्ते लिए हुए हैं मैंने कि दो बड़े चम्मच है और नींबू का रस है एक बड़ा चम्मच है। फिर मैंने शुगर ले रखा है यहाँ पे वन कप जो कि Sugar syrup के लिए लिया है। फिर मैंने बादाम लिया है यहाँ पर एक बड़ा चम्मच और उसी के साथ मैंने यहाँ पर थोड़े से रोज़ पेटल्स लिए हैं, ये सब एक बड़े चम्मच है। आइस क्यूब्स लिए हैं मैंने और फिर ठंडा पानी लिया है। आइए Sugar syrup बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने शुगर ले लिया है यहाँ पर और मैं पानी डाल रही हूँ आधा कप। तो इस सबको हम गर्म करेंगे, अच्छे से मिलाएँगे Sugar syrup बनाने के लिए। अब मैं इलायची पाउडर डाल रही हूँ, आठ मिनट तक हम इसे चलाएँगे। इसमें नींबू का रस एक चम्मच डालेंगे अच्छे से और उसके साथ मैं इसको अच्छे से स्टर करूँगी। तो पाँच से आठ मिनट तक मैं कंटिन्यूस स्टर करूँगी और Sugar syrup बहुत ही जल्दी बन जाएगा हमारा। और हमें एक तार की कंसिस्टेंसी वाला ही Sugar syrup बनाना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है यहाँ पर। तो ये देखिए यहाँ पे Sugar syrup बन चुका है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से हमें वन स्ट्रेंज की कंसिस्टेंसी में रखना है हमें Sugar syrup. ये देखिए तैयार हो गया है। मैं अपना हीट बंद कर रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे Ghewar बनाने के लिए मिक्सर जार ले रखा है और मैंने घी मैं इसमें डाल रही हूँ और आइस क्यूब्स भी मैं इसमें डाल रही हूँ और इसे हम ब्लेंड करेंगे थर्टी सेकेंड के लिए अच्छे से।
ये देखिए ये ब्लेंड हो गया। अब इसी के साथ मैं आधा कप मिल्क ले रही हूँ, वो भी ठंडा है, उसे ब्लेंड किया। तो ये देखिए पूरा इनकॉर्पोरेट हो गया है मिल्क और जो घी है सब अच्छे से। अब इसके साथ ये देखिए इस तरह से दिखेगा ये हमें मिश्रण। मैं मैदा डाल रही हूँ जो कि एक चौथाई कप है, फिर मैं पानी डाल रही हूँ आधा कप और इसको मिक्स करेंगे मिक्सी में और बेसन डाल रही हूँ, फिर वापस मैं मैदा डाल रही हूँ और पानी डाल रही हूँ यहाँ पर एक कप। तो ये सारा जो चीज़ें हैं हम एक एक करके धीरे धीरे करके मिक्स करते जाएँगे मिक्सी में और डालते जाएँगे और ठंडा पानी डालते जाएँगे। ये देखिए नींबू का रस डाल रही हूँ और फिर मैंने यहाँ पे ठंडा पानी डाला है। तो टोटल मिला के यहाँ पे मैं साढ़े तीन कप पानी डाल रही हूँ। तो ये हमें जो पूरा ब्लेंडर में मिक्सी इस तरह का बनाना है, ये हमें पूरा देखिए इस तरह से चाहिए इसकी कंसिस्टेंसी, पतला घोल बनाना है हमें। अब ये देखिए हमें इस घोल को ट्रांसफ़र कर रही हूँ। बिग बोल में मैंने बर्फ़ ले रखा है और पानी ले रखा है ठंडा, ताकि ये मिश्रण हमेशा ठंडा रहे। ये ठंडा रखना है हमें मिश्रण, तभी ये जो Ghewar की जाली अच्छी पड़ेगी। यहाँ पे मैंने घी ले रखा है, इसे अच्छे से हॉट कर लिया है काफ़ी। और जो बिगिनर्स हैं उनके लिए मैंने यहाँ पे बॉटल यूज़ किया है, तो बॉटल में मैंने मिश्रण भर लिया है। और ये देखिए धीरे धीरे करके हमें डालना है। जब ये बबल्स आना बंद हो जाएगा उसके बाद हमें बीच में सेंटर में धीरे धीरे यहाँ पर इस मिश्रण को धीरे धीरे करके डालना है Ghewar बनाने के लिए। और अभी हमें बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है यहाँ पे और इसको ऐसे ही रखना है, बस धीरे धीरे करके कंटिन्यूस हमें डालना है। तो ये बॉटल से जब हम बनाते हैं Ghewar तो 20-25 बार हमें बनाना पड़ता है, तब अच्छी मोटी थिक कंसिस्टेंसी वाला Ghewar बनता है। और स्पून से जब हम बनाते हैं तो 15-20 स्पून में हमारा Ghewar बहुत अच्छी थिक कंसिस्टेंसी वाला बन जाता है। देखिए यहाँ पर मैंने अभी तक भी बिल्कुल Ghewar को छेड़ा नहीं है और बीच में ही हमें मिश्रण डालना है। ये देखिए धीरे धीरे करके डालना है और बहुत जल्दबाजी नहीं करनी है यहाँ पर, हमें बहुत आराम से धीरे धीरे करके डालना है, थोड़ा ऊंचा करके डालना है थोड़ा सा, ताकि एकदम से वो जो घी है ऊपर ना आ जाए। तो यहाँ पे हीट अच्छा रखना है घी का। अब मैं आपको चम्मच से बता रही हूँ कि किस तरह से करना है। चम्मच से डालेंगे तो थोड़ा जल्दी से हीट ऊपर आती है, जल्दी से जो Ghewar का मिश्रण है वो एकदम से ऊपर आता है। देखिए चम्मच से धीरे धीरे करके डालना है, देखिए इस तरह से आता है। तो आपको बहुत सावधानी दिखानी है यहाँ पर और इसी तरह से हमें धीरे धीरे करके डालना है। और ये Ghewar का मिश्रण बस सेंटर में डालना है, धीरे धीरे करके बीच में धार करके डालना है और अच्छे से बनाना है ये Ghewar. और बाद में थोड़ी देर बाद हमें इसमें सेंटर करने के लिए थोड़ा लकड़ी के स्क्वायर से आप इसको बीच में सेंटर कर दीजिए, और या फिर मेरे पास मेटल वाला था तो कोई सलाई हो आपके पास उससे आप इसको सेंटर कर दीजिए। अब मैं थोड़ी देर में इसको करने वाली हूँ क्योंकि देखिए Ghewar अपनी फॉर्म में आ रहा है, धीरे धीरे शेप लेना शुरू कर दिया। तो हमें ये कंटिन्यू डालना है धीरे धीरे करके। अगर आप कम डालेंगे Ghewar तो बहुत पतला बनेगा और अच्छे से 20-25 बार डालेंगे तो अच्छा मोटा Ghewar बनेगा। या आपके ऊपर है आप किस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए Ghewar बनाने के लिए, आपको किस तरह का आपको थिकनेस चाहिए। तो देखिए अब जो है मैं यहाँ पर इसको इस तरह से होल कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से धीरे धीरे हल्के हाथ से ही करना है, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी नहीं दिखानी है यहाँ पर। Ghewar दिखने में ट्रिकी लगता है, बनाने में थोड़ा सा हार्ड भी दिखता है, बट ये बहुत इजी रेसिपी है। बस हमें यहाँ पे इस मिश्रण को कंटिन्यूस ठंडा रखना है। तो ये बॉटल को भी हमें ठंडा रखना है और उस मिश्रण को बर्फ़ में ठंडा रखना है। बस इसी तरह से हमें बनाना है। ये देखिए बस मैं डालती जा रही हूँ यहाँ पे। और अब देखिए थोड़ी देर बाद मैं ये देखिए ये यहाँ पे जो है Ghewar बनकर रेडी हो जाएगा।
और बन जाएगा Ghewar. ये देखिए कितना अच्छा Ghewar बना हुआ है, कितनी अच्छी जाली आ गई है यहाँ पर Ghewar में। और देखिए इसको मैं इस तरह से निकाल रही हूँ और ये जो निकालने के लिए है हमें यहाँ पर एक जाली लेनी है, जाली के बर्तन में हम इसे निकाल रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने जाली का एक कंटेनर ले रखा है, उसमें मैं धीरे-धीरे करके इसको अपने मेटल वाले स्क्वेयर की सहायता से निकाल रही हूँ। आपको बहुत सावधानी से निकालना है क्योंकि ये टूट भी सकता है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से हमें निकालना है ये। और इससे क्या होगा, जो सारा तेल है या घी है वो निथर कर जाली से प्लेट पर आ जाएगा। तो नीचे आपको प्लेट रखनी है जिससे सारा आपका जो घी या तेल है आपका आराम से निथर जाए और निकल जाए यहाँ पर। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको निकाल लिया है यहाँ पर अच्छे से।
ये देखिए सारे Ghewar जो है बनकर रेडी हो गए हैं और मैंने हर तरह की शेप के Ghewar बनाए हैं यहाँ पर। और ये देखिए लास्ट में Ghewar का जो घोल था उसको मैंने येलो कलर डाला उसमें, तो ये येलो कलर वाले बने। ये मैंने थोड़ा कम डाला था Ghewar, तो ये थोड़ा पतला वाला Ghewar बना है। और एक छोटा Ghewar बनाया है मैंने यहाँ पर। और ये देखिए ये येलो कलर कलर का Ghewar है। अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे सारे घेवरों की। सो ये देखिए मैंने यहाँ पर चॉकलेट Ghewar बनाया है, ये बहुत ईजी है बच्चों के लिए। और ये मैंने मैंगो रबड़ी Ghewar बनाया है यहाँ पे, मैंगो रबड़ी। तो इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और अभी जो है मैं चाशनी वाला Ghewar बना रही हूँ। तो देखिए इस तरह से हमें चाशनी डालनी है और इस तरह से हमें सारा डेकोरेट करना है। तो मैं इस तरह से देखिए डेकोरेट कर रही हूँ और इसके बाद चांदी का वर्क लगा रही हूँ यहाँ पर। तो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब इसके बाद जो है मैं यहाँ पर ये देखिए मैं मैंगो रबड़ी Ghewar बनाऊंगी, उसके लिए भी फिर वही चाशनी ले रही हूँ मैं और फिर मैंगो रबड़ी स्प्रेड करूँगी सारी। बट चॉकलेट Ghewar बनाने के लिए मैंने यहाँ पे न्यूट्रेला स्प्रेड लिया है और उसको स्प्रेड कर दिया और उसमें गार्निशिंग कर दिया है थोड़ा सा, तो बच्चों को बहुत पसंद आएगा ये। तो ये देखिए मेरा मैंगो रबड़ी Ghewar भी रेडी हो गया है और इसको जो है इसमें भी मैं वर्क लगा के इसको रेडी कर रही हूँ। तो इस तरह से सारे Ghewar बन गए हैं। ये देखिए सारे Ghewar बनकर रेडी हो गए हैं और ये बिल्कुल तैयार हैं। कितने अच्छे लग रहा है मैंगो रबड़ी Ghewar. और ये देखिए मेरा जो है शुगर सिरप Ghewar है और ये चॉकलेट Ghewar है। तो ये बहुत ईजी है। देखिए मैं आपको बता रही हूँ इस तरह से बने हैं। तो आप इसी तरह से मेरी रेसिपी को लाइक, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ नई रेसिपी लाने के लिए। नमस्कार।